जय श्री राम, जय Bageshwar Dham. दोस्तों आ गया हूं एक और नई वीडियो लेकर। और दोस्तों आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि बागेश्वर धाम गुरुजी 1 जनवरी 2024 से 20 जनवरी 2024 तक धाम पर कब कब रहेंगे और कहां कहां उनके दिव्य दरबार लगेंगे। तो दोस्तों आप इस वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो के एंड तक जरूर देखना। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं 1, 2 और 3 जनवरी की। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में अपडेट कराया था कि बागेश्वर धाम गुरुजी 30 दिसंबर से 3 जनवरी 2024 तक तमिलनाडु रामेश्वरम में रहेंगे। दोस्तों यदि आप इस समय में बागेश्वर धाम गुरुजी के साथ में जाना चाहते हैं तो आप धाम पर जाकर अपना रजिस्ट्रेशन करा लेना। बागेश्वर धाम गुरुजी 300 भक्तों को लेकर जा रहे हैं। बागेश्वर धाम गुरुजी यहाँ पर आपको गुरु दीक्षा भी देंगे और साथ में आपकी अर्जी भी लगा देंगे। तो दोस्तों ये एक सुनहरा मौका है, इसलिए दोस्तों आप 3 जनवरी तक बागेश्वर धाम गुरुजी के साथ में रामेश्वरम में रह सकते हैं। दोस्तों इस पर मैंने फुल डिटेल में वीडियो बनाई है। दोस्तों यदि आपने हमारी ये वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो को मैं ऊपर आई बटन पर दे देता हूं, आप यहां से जाकर इस वीडियो को देख लेना। दोस्तों बात कर लेते हैं 4 जनवरी और 5 जनवरी की। बागेश्वर धाम गुरुजी 4 जनवरी में Bageshwar Dham में आ जाएंगे। और दोस्तों ये अपने निजी कामों से फ्री होने के बाद में दोपहर 12 बजे से यहाँ पर दिव्य दरबार लगाएंगे। जो भक्त भी धाम पर जाना चाहते हैं वे 4 जनवरी में धाम पर पहुंच सकते हैं। दोस्तों यदि आपकी अर्जी स्वीकार हो गई, यदि आपके ऊपर बालाजी की कृपा हो गई तो बागेश्वर धाम गुरुजी आपको नाम लेकर बुला लेंगे और आपकी अर्जी लगा देंगे। इसलिए दोस्तों आप धाम पर इस समय में जा सकते हैं। दोस्तों बात कर लेते हैं 5 जनवरी 2024 की। तो दोस्तों बागेश्वर धाम गुरुजी 5 जनवरी 2024 में भी धाम पर ही रहेंगे। ऐसे में जो भक्त धाम पर जा रहे हैं वे जा सकते हैं। दोस्तों इनका दिव्य दरबार 5 जनवरी में भी दोपहर 12 बजे के बाद में लगेगा। ये दरबार 2 से 3 घंटे का लगेगा। और दोस्तों यदि आप धाम जा रहे हो तो आप एक लाल रंग का कपड़ा और एक नारियल लेके जरूर जाना, क्योंकि दोस्तों जब बागेश्वर धाम गुरुजी वहां पर दरबार लगाते हैं तो वे एक विधि कराते हैं जिसमें आपको लाल कपड़ा और एक नारियल की जरूरत पड़ती है। तो दोस्तों इसलिए आप अपने साथ में ये चीज़ें लेकर जाना। दोस्तों बात कर लेते हैं 6 जनवरी 2024 से 9 जनवरी 2024 तक की। तो दोस्तों वैसे तो मैंने इस पर फुल डिटेल में वीडियो बनाई है, लेकिन फिर भी मैं आपकी नॉलेज के लिए बता देता हूँ। बागेश्वर धाम गुरुजी पंजाब चंडीगढ़ में कथा करेंगे। तो दोस्तों यदि आप पंजाब चंडीगढ़ में जाना चाहते हैं तो आप 6 जनवरी से 9 जनवरी के बीच में यहाँ पर पहुँच सकते हैं। दोस्तों बागेश्वर धाम गुरुजी यहाँ पर 4 दिन की हनुमंत कथा करेंगे और साथ में एक दिन का महादिव्य दरबार लगाएंगे। दोस्तों, यदि आपको अधिक जानकारी चाहिए तो आप हमारे चैनल पर विजिट कर लेना, हमने फुल डिटेल में वीडियो बनाई है, आप उस वीडियो को देख लेना। दोस्तों, बात कर लेते हैं 10, 11 और 12 जनवरी 2024 की। तो दोस्तों, बागेश्वर धाम गुरुजी 3 दिन की हनुमंत कथा करने के लिए मुंबई महाराष्ट्र में जा रहे हैं। दोस्तों, ये कौन से स्थान पर जा रहे हैं, इस पर भी हमने फुल डिटेल में वीडियो बनाई है। दोस्तों, आप हमारे चैनल पर जाकर देख लेना, ये वीडियो आपको वहां पर मिल जाएगी। दोस्तों, बात कर लेते हैं 13 और 14 जनवरी की। तो दोस्तों, बागेश्वर धाम गुरुजी 13 और 14 जनवरी में धाम पर आ जाएंगे। दोस्तों, और इनके दिव्य दरबार दोपहर 12 बजे के बाद में धाम पर स्टार्ट हो जाएंगे। जो भक्त भी इस समय में धाम पर जाना चाहता है वह जा सकता है। दोस्तों, अर्जी लगवाने के लिए, पर्चा बनवाने के लिए विधि वही है जो हम आपको हर एक वीडियो में बताते हैं। दोस्तों, अर्जी कैसे लगाई जाती है यदि आपको नहीं पता है, और अर्जी लगाते समय क्या गलतियां नहीं करनी चाहिए, दोस्तों इस पर हमने कंप्लीट वीडियो बनाई है, आप हमारे चैनल पर विजिट कर लेना, आपको वीडियो मिल जाएगी। दोस्तों, बात कर लेते हैं 15 जनवरी से 19 जनवरी 2024 तक की। तो दोस्तों, इस पर भी मैंने कंप्लीट वीडियो बनाई है, फिर भी मैं आपको बता देता हूं कि बागेश्वर धाम गुरुजी गोरखपुर उत्तर प्रदेश में आ रहे हैं। दोस्तों, यदि आपको अधिक जानकारी चाहिए तो ये वीडियो भी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। दोस्तों, बागेश्वर धाम गुरुजी यहाँ पर 5 दिन की हनुमंत कथा करेंगे और साथ में एक दिन का महादिव्य दरबार लगाएंगे। ऐसे में दोस्तों, आप गोरखपुर उत्तर प्रदेश में होने वाले इस दरबार में जा सकते हो। दोस्तों, बात कर लेते हैं 20 जनवरी 2024 की। तो दोस्तों, सूचना के अनुसार बागेश्वर धाम गुरुजी 20 जनवरी 2024 में धाम पर आ जाएंगे और दोपहर 12 बजे के बाद में यहाँ पर दिव्य दरबार लगाएंगे। जो भक्त इस समय में धाम पर जाना चाहते हैं वे जा सकते हैं। दोस्तों, ये सारी जानकारी हमें बागेश्वर धाम से प्राप्त हुई है। यदि प्रोग्रामों में कुछ बदलाव होता है तो हम आपको समय-समय पर अपडेट करते रहेंगे और आपको गाइड करते रहेंगे। इसलिए दोस्तों, आप हमारे चैनल के साथ में कनेक्टेड रहना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। दोस्तों, सब्सक्राइब और लाइक करने से इतना होता है, जब हम कोई वीडियो इस चैनल पर अपलोड करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि बागेश्वर धाम गुरुजी ने कौन से प्रोग्राम कैंसिल किए हैं और कौन से प्रोग्रामों में बदलाव किया है। और दोस्तों, मैं आपको एक बात और बता दूं, कुछ समय के बाद में हम आपको पूरे मंथ की जानकारी दे देंगे। तो दोस्तों, उम्मीद है आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। दोस्तों, यदि वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और सभी बोलें जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम।